मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी को एक के बाद एक लगातार झटके लग रहे हैं और कांग्रेस पार्टी के नेताओं का भारतीय जनता पार्टी का दामन थामने का यह सिलसिला भी थमने का नाम नहीं ले रहा। जब से भारतीय जनता पार्टी ने इस अभियान की शुरुआत की है और नरोत्तम मिश्रा को नई ज्वाइनिंग कमेटी का अध्यक्ष या संयोजक बनाया है, तब से लगातार एक के बाद एक हर दिन कई कांग्रेसी नेता भारतीय जनता पार्टी का दामन थामते हुए नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में आज कांग्रेस को Sagar जिले में एक बड़ा झटका लगा है, जहां की एक पूर्व महिला विधायक ने आज भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है, जिसके बाद जिले में कांग्रेस को बुरी तरीके से झटका लगने की बात सामने आ रही है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरकार कांग्रेस पार्टी को Sagar जिले में झटका देने वाली ये Parul Sahu नाम की महिला विधायक हैं कौन। दरअसल आज भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश के कार्यालय में मुख्यमंत्री मोहन यादव और नरोत्तम मिश्रा सहित कई दिग्गजों की मौजूदगी में कांग्रेस की दिग्गज नेत्री Parul Sahu ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली है। न केवल Parul Sahu ने बल्कि उनके साथ कांग्रेस के कई कार्यकर्ता भी कांग्रेस पार्टी का दामन छोड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी की शरण में जा पहुंचे हैं। Parul Sahu से पहले भी लगातार कई दिग्गज कांग्रेस का दामन छोड़ चुके हैं, जिसके कारण कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश में लगातार कमजोर होती जा रही है। दरअसल Sagar जिले की सुरखी सीट से विधायक रह चुकी Parul Sahu ने आज अपने समर्थकों के साथ भाजपा ज्वाइन की है। इन्होंने कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया है। बता दें कि Parul Sahu वर्ष 2013 में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ चुकी हैं और इस चुनाव में न केवल उन्होंने उम्मीदवारी की बल्कि कांग्रेस के तत्कालीन दिग्गज नेता गोविंद सिंह राजपूत को चुनाव में हराया था, जिसके बाद Parul Sahu लगातार मीडिया में सुर्खियों का कारण बनी थी। चूंकि गोविंद सिंह राजपूत सुरखी क्षेत्र के और Sagar जिले के जाने माने तत्कालीन कांग्रेस के बड़े नेता थे और कांग्रेस की सरकार में वे मंत्री भी रह चुके थे। ऐसे में गोविंद सिंह राजपूत को Parul Sahu ने महज कुछ वोटों के अंतर से हरा दिया था। लेकिन इसके बावजूद वर्ष 2018 में जब विधानसभा चुनाव आए तब बीजेपी ने Parul Sahu का टिकट काट दिया। नाराज होकर Parul Sahu ने भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देकर कांग्रेस का दामन थाम लिया था। जैसे ही Parul Sahu ने कांग्रेस का दामन थामा, वैसे ही कांग्रेस पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम चुके गोविंद सिंह राजपूत के सामने उपचुनाव में Parul Sahu को एक बार फिर से उम्मीदवार बना दिया। इस चुनाव में Parul Sahu लगभग चालीस हजार वोटों से हार चुकी थी, जिसके बाद लगातार कांग्रेस पार्टी में Parul Sahu हाशिए पर चल रही थी। यह चर्चाएं पिछले कई दिनों से लगातार थीं कि जल्द ही Parul Sahu भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकती हैं और इन सभी चर्चाओं पर विराम लगाते हुए Parul Sahu ने शुक्रवार की सुबह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा और खुद दिग्गज नेता नरोत्तम मिश्रा के सामने अपने समर्थकों के साथ भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। अब पूरे तरीके से Sagar लोकसभा क्षेत्र में फिर से लोकसभा के चुनावों में समीकरण बदलते हुए नजर आएंगे।
लगातार जुड़े रहने के लिए Aayudh को सब्सक्राइब ज़रूर करें।